प्राचिन काल से ही रात के समय तांबे के बरतन में पानी भरकर रखना और सुबह के समय उस पानी को पीने स्वास्ते के लिए बहुती लापकारी माना जाता है आयुर्वेट में भी तांबे के बरतन में पानी पीने फाइदेमन माना गया है तांबे के बरतन में ऐजी बहुत सी खास्यत हैं जो हमारे स्वास्ते के लिए बहुत उप्योगी होती है दोस्तों क्या आप भी जानते हैं कि तांबे के बरतन में पानी पीने से क्या क्या फायदे हैं अगर आप भी इन गुणों के बारे में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखें तांबे के बरतन में पानी पीने से सरीर में कौपर की कमी काफी हद तक पूरी हो जाती है जो की बिमारी पैदा करने वाले वैक्टीरिया से सुरक्षा परदान करता है तांबे के बरतन में पानी पीने से ब्लेट प्रेसर नियंतरित रहता है और दिल भी स्वस्त रहता है और साथ ही है बैट कोलेस्टरोल में भी कमी लाता है इसके अलावा यह बाज, पित और कफ की सिकायत को दूर करने में भी काफी सायक होता है पेट से संबंदित विमारियों में भी तांबे के बरतन का पानी बहुत उप्योग हो रहता है इसका परियोग रोज करने से पेट का दर्द, गैस, एसिडिटी और कब जैसी समस्याओं से छुटकारा मिल सकता है तांबे में काफी मात्रा में मौझूद मिनरल्स होते हैं जो थाइराइट की समस्याओं को दूर करने में मददगार होते हैं सरीर की अंदरुनी सफाई के लिए तांबे का पानी बहुत उप्योगी होता है इसके अलावा यह लीवर और किड्नी को भी स्वस्त बनाए रखता है और किसी भी तरह के इंफेक्शन से लड़ने के लिए तांबे के बरतन में रखा पानी पीना बहुत लाबधायक होता है तांबे के बरतन में पानी पीने से सरीर में फोड़े, फुनसी, मुहासे और तवचा संबंदित अन्य रोगों से चुटकारा मिलता है जिसके कारण तोचा साफ और चमकदार दिखाई देने लगती है तांबे के बरतन का पानी पाचन तंतर को मजबुत बनाता है रात के वक्त तांबे के बरतन में पानी भरकर सुबह उस पानी को पीने से पाचन तंतर दुरुस्त होता है और्थ्राइट्स की समस्या से निबटने के लिए तांबे का पानी बहुत फाइदेमंद होता है तांबे में इंफलेमेंटरी गुन होता है इसलिए तांबे के बरतन का पानी पीने से सरीर में दर्द, एंठन और सूजन की समस्या काफी कम हो जाती है और हड्यों के दर्द में भी यह काफी हद तक रहत पहुचाता है दिमाग को सक्रे बनाए रखने में भी तांबे का पानी बहुत लाबदायक होता है इसके इस्तमाल से याददाश्टा मजबूत होती है और दिमाग भी तेज होता है तांबे के पानी को पीने से सरीर में वसा की मात्रा उचित बनी रहती है जिससे सरीर का वजन भी नियंत्रित रहता है आसा है आपको यह वीडियो बहुत पसंद आया होगा तो जल्दी से इसे लाइक करें और अपने दोस्तों रिष्टेदारों को शेयर भी करें ताकि वह भी इन जानकारियों का भरपूर लाब उठा सके हम आगे भी और भी ऐसे उपयोगी वीडियो लाने वाले हैं इसलिए अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करें और घंटी वाले निसान को भी जरूर दवाएं जिससे आने वाले वीडियो की सुचना आप तक तुरन पहुंच जाए आपने हमारा यह वीडियो देखने के लिए अपना कीमती समय निकाला इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया